हरिओम प्यारे दर्शकों, प्यारे मित्रों, स्वागत है आप सभी का the Knowledge Guru के यूट्यूब चैनल पर। Solar eclipse 2024 8 अप्रैल को साल का पहला सूर्य ग्रहण, जानिए भारत में दिखेगा या नहीं। और सूतक काल चैत्र नवरात्रि के शुरू होने से एक दिन पहले चैत्र अमावस्या पर साल का पहला सूर्य ग्रहण लगेगा। 8 अप्रैल को चैत्र अमावस्या है और इस दिन सूर्य ग्रहण लगेगा। फिर अगले दिन चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि पर चैत्र नवरात्रि आरंभ हो जाएगी। 8 अप्रैल को लगने वाला यह सूर्य ग्रहण पूर्ण सूर्य ग्रहण होगा। यह सूर्य ग्रहण काफी देर तक चलेगा और माना जा रहा है कि इतने लंबे समय तक चलने वाला सूर्य ग्रहण करीब 50 साल बाद फिर से लगेगा। इस सूर्य ग्रहण की कुल अवधि 5 घंटे 25 मिनट की होगी। सूर्य ग्रहण के दौरान काफी देर तक धरती के जिन जिन इलाकों में दिखेगा वहां अंधेरा छा जाएगा। भारत में इस सूर्य ग्रहण को नहीं देखा जा सकेगा। तो अब जानते हैं साल 2024 का पहला सूर्य ग्रहण। साल का पहला सूर्य ग्रहण 8 अप्रैल को लगेगा और एक पूर्ण सूर्य ग्रहण होगा। भारतीय समय के अनुसार यह ग्रहण 8 अप्रैल को रात नौ बजकर बारह मिनट से शुरू हो जाएगा, जो रात के करीब दो बजकर बाईस मिनट पर खत्म होगा। यह ग्रहण Canada, Mexico, United States, Netherland, Colombia, Costa Rica, Cuba, Dominica, Greenland, Ireland, Iceland, Jamaica, Norway, Panama, Nicaragua, रूस, Puerto Rico, Saint Martin, Spain, the Bahamas, United Kingdom और वेनेजुएला समेत दुनिया के कुछ हिस्सों से दिखाई देगा। तो भारत में दिखेगा या नहीं, तो इस सूर्य ग्रहण के नज़ारे को भारत में नहीं देखा जा सकेगा क्योंकि ये सूर्य ग्रहण रात को लगेगा। तो सूतक काल की बात करें, हिंदू मान्यताओं में सूर्य ग्रहण को शुभ नहीं माना जाता है। ग्रहण के शुरू होने के कुछ घंटे पहले सूतक काल शुरू हो जाता है। सूतक काल के आरंभ होने पर किसी भी तरह का शुभ काम या पूजा पाठ करना वर्जित होता है। सूर्य ग्रहण लगने पर सूतक काल ग्रहण के शुरू होने के 12 घंटे पहले लग जाता है। वहीं चंद्र ग्रहण पर सूतक काल 9 घंटे पहले लगता है, जबकि भारत में सूर्य ग्रहण नहीं रहेगा, इस कारण से इसका सूतक काल मान्य नहीं होगा। तो सूर्य ग्रहण का ज्योतिषी प्रभाव क्या है? सूर्य ग्रहण होने पर इसका प्रभाव देश दुनिया के साथ सभी बारह राशियों के जातकों पर पड़ता है। यह सूर्य ग्रहण हस्त नक्षत्र और कन्या राशि में लगेगा। इसके साथ ही चंद्रमा बुध और केतु के साथ कन्या राशि में मौजूद होंगे। ऐसे में कुछ राशि के जातकों को मानसिक तनाव का सामना करना पड़ सकता है। और दूसरी तरफ चौवन साल बाद 8 अप्रैल को लगने वाला सूर्य ग्रहण एक साथ कई दुर्लभ संयोग लेकर आने वाला है। 8 अप्रैल को लगने वाला यह सूर्य ग्रहण 50 वर्षों बाद सबसे लंबा सूर्य ग्रहण होगा। यह ग्रहण करीब 5 घंटे 25 मिनट तक चलेगा। यह एक पूर्ण सूर्य ग्रहण होगा। चौवन वर्षों बाद इस तरह का संयोग बन रहा है। इसके पहले ऐसा संयोग 1970 में बना था।
आठ अप्रैल को जब सूर्य ग्रहण लगेगा, तब इस दौरान कुछ समय के लिए पृथ्वी पर अंधेरा छा जाएगा, यानी ग्रहण में सूर्य पूरी तरह से गायब हो जाएगा। इसके चलते दिन में अंधेरा सा हो जाएगा। इस सूर्य ग्रहण के दौरान धूम, केतु, तारा भी साफ नजर आएगा। दुनिया के जिन जिन हिस्सों में यह सूर्य ग्रहण लगेगा, वहां सौर मंडल में मौजूद शुक्र और गुरु भी देखे जा सकेंगे। सूर्य ग्रहण का राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा? आठ अप्रैल को लगने वाला सूर्य ग्रहण का प्रभाव बारह राशियों के जातकों के ऊपर अवश्य ही पड़ेगा। ज्योतिष शास्त्र की गणना के मुताबिक मेष, वृश्चिक, कन्या, कुंभ और धनु राशि के जातकों के लिए सूर्य ग्रहण अच्छा नहीं कहा जा सकता है। इन राशि के जातकों को नौकरी, व्यापार और कार्य क्षेत्र में परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। वहीं दूसरी तरफ वृषभ, मिथुन, कर्क और सिंह राशि के जातकों के लिए यह ग्रहण शुभ साबित हो सकता है।